हाई, हाज हमें कुछ operators को देखेंगे, क्या where operator and or operator between operator ये सब देखेंगे, इसलिए में हमारे पास employee tables का table है, उसके data है, ये employee id column है, employee name और department id column है, इसलिए हमें पहले क्या करेंगे, select select mp name, select mp name from table, from employee details table, यहाँ where करेंगे, where mp id equal to sum 3, हमें यहाँ employee id 3 का select करने के लिए where clause यूज किया, where clause is to check the condition, यहाँ condition को check करेंगे, यहाँ employee id equal to 3, किसका, किसका, उसका employee name के लिए select कर रहे है, अभी देखो, employee id चेक वागा, यह, यह, वेर का condition, यहाँ यहाँ नहीं दिया तो, देखा अभी यह condition निकाल लेके और यह सिर्फ यह select किया तो पूरा table का आएगा, आमें यहाँ के data का filter करने के लिए यहाँ यहाँ के क्या होता है यह यह statement select employee from employee details where employee id equal to 3 and and employee employee name is equal to some j2 यह दोनो condition satisfy होके हमें employee name यहां department id करेंगे अभी यह दोनों satisfy होके उसका department id क्या है बतलब end condition का बात है मतलब दोनों condition true हो जाये तो भी आते देखा अभी select करा execute किया तो department id 4 आ गया देखा दोनों statement select कर लेती हुँ देखा department id 3 and j2 तो department id 4 है यह रहां output हमको 4 आ गया यह यह अभी इसका end operator मतलब दोनों satisfy होना नहीं ही तो देखा हमें यहां कुछ और employee नहीं पर like आनी दिया तो हमें कुछ नहीं आता है एक एक्जिक्यूट किया तो department id मतलब यह दोनों satisfy नहीं हुआ है इसलिए हमको कोई आपटपूट नहीं आया है यह यह end operator अभी हमें यह end निकालके और यह तो क्या हो जाता है और यह और operator मतलब यह कोई कोई तो यह satisfy employee 3 किसी को वह हो है तो उसका department id आता है और employee ने मानन किसी को वह हो तो उसका department id मतलब यहां दो तू सेलेट करें किसी किसका employee 3 है और किस किसका नम आनन दे देखा अभी यह सेलेट किया तो देखा तू यह दोनों conditions का satisfy करे या तो ऐसा output आ रही है employee 3 का उसका department id क्या है 4 है और यह employee name का किसका है true है यह सीले department id उसका one है अभी देखते है यह देखा अभी क्या हुआ employee 3 का department id 4 आउट्पुट आया हमको और employee name आनन्त का क्या department है वान है इसलिए हमको one for two no output है यह ही है और operator का और दूसरा operator है between operator हमें क्या करना है हमें department id को select करना है where employee id is where employee id में यहां between operator इस्तिमाल करने हो employee id is between two and five देखा अभी select करके output क्या तो देखा बेट्वीन 2 & 5 यह 2 & 5 मतलब 2 3 5 अभी देखा बेट्वीन 2 & 5 मतलब देखा तू हमें यहां department id नहीं अभी नहीं तेकेंगे हमें कुछ चेंग देखा देखा अभी 2 5 2 3 4 5 हमें अभी select किया है दोनों select करके देखेंगे देखा अभी और पुट क्या है बिट्वीन 2 & 5 है है बेवो है 2 & 5 बगाद 6 2 3 रज इसानी यह रहा हमारा output मतलब 2 & 5 यह बिट्वीन के लिए क्या क्या चाहिए वो सब data recruited हमें select क्या है यह बिट्वीन है और और दूसरा क्या है not between भी कर सकते हैं मतलब अभी मतलब A2 5 के बेवो बीच में कौन को नहीं आरंद इशानी है यह दोनों आता है हमको यह दोनों आता है मतलब यह दोनों को बीच में कुछ क्या क्या नहीं है उसके बाद आता है हमें ऐसा कर सकते हैं यह between operator यूज करके और क्या है वे यह between operator में करके भी और और कुछ सेलेट कर सकते हैं ऐसा मतलब क्या क्या सेलेट करना है वो सब देख सकते हैं इसलिए between हमें क्या करते हैं अभी दूसरा between two and five करते हैं और हमके सेग्रिगेट करना है तो ऐसा कर सकते हैं and not employee name cannot employee name in देखो हमें क्या देखो हमें क्या सेलेट किया to between two and five सेलेट किया मगर उसमें employee name छेटू नहीं नहीं होना चाहिए और एड नाम देखो अभी देखो हमें यह सेलेक्ट किया between two and five मतलब यह two three four five यह पूरा चार वाल्यूस आते हैं मागर यह चार वाल्यूस में हमें और फिल्टर करने के लिए नहीं नहीं चाहिए इसलिए हमको एट्री आएं यह रहां हमें वेर वेर ऑपरेटर बिट्वीन ऑपरेटर एंड और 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 इसां कुछ भी इस्तमाल करें यह सब हमें है इसलिए के लिए सटेटे और यह कर सकते है। यह वेर अप्डेट में भी कर सकते हैंadd के आपडेट के अप्डेटक दे इस चबशुत कर वापनेल ले इंचिकर वेर चाहिए ह eg अभी मैं अप्डेट कर लेती हूं अप्डेट एंप्डाई डीटेइल्स सेट एंप्लोई नेम एकोल टू संट एक्स यज़ वेर एंप्लोई आई डी एकोल टू वाँ क्या करें हैं मैं अप्डेट कर रहे हूं वेर क्लॉस के अप्डेट का सब रिसेट ग्लाई नेम लेखंट वे एंप्लाई नेम टो चेंज हो गया और सेलेट करते हैं देखो आम्रा रही नेम चैंज हो गया यह रहा ऐसा अपडेट का अपडेट स्टेट्में वे भी यूज़ कर सकते हैं वह यूज़ और वह सब देख रहा है आज के लिए ये दन्य